MS Word 2016 के इस अध्याए में हम आपको बता रहे हैं Quick Access Toolbar के बारे में MS Word में एक बहुत ही अच्छा option है जिसका नाम है Quick Access Toolbar इस Toolbar की सहायता से हम तुरंट किसी भी option का इस्तेमाल कर सकते हैं उसके लिए आपको किसी भी tab में जाने के जरुरत नहीं होती इस Toolbar में आप वो commands रख सकते हैं जिनके आपको अक्सर जरुरत पड़ती है इसके साथ ही आपने इसमें जो भी command add की हो उसे shortcut की द्वारा भी यूज़ कर सकते हैं Quick Access Toolbar से आपके समय की बचचत होती है और काम भी आसानी से हो जाता है तो आईए देखते हैं इसका उपयोग कैसे किया जाता है Quick Access Toolbar menu bar के उपर left side में होता है जैसा कि इसका नाम है Quick Access मतलब जिसे हम तुरंट इस्तेमाल कर सकें या जिस पर हम तुरंट पहुँच सकें इस toolbar में वो commands रखी जाती है जिनकी हमें अकसर जरुरत पड़ती है इसमें by default तीन commands होती है Save, Undo और Redo इन commands के बाद आपको एक downward arrow दिखेगा जिसके मदद से आप Quick Access Toolbar में उपयोगी commands एड़ कर सकते हैं हम इस पर क्लिक करते हैं यह देखिए drop-down menu open हो गया है अभी इसमें केवल तीन commands के सामने टिकमाक लगा हुआ है इसका मतलब है कि यह Quick Access Toolbar में पहले से ही हैं अब बाकी commands में से जो भी command आप यहाँ पर add करना चाहते हैं उन पर क्लिक कर दें जो दारण के लिए हम इस menu में से new command को add करना चाहते हैं तो हम इस पर क्लिक कर रहे हैं यह देखिए new command Quick Access Toolbar में add हो गया है अब अगर आपको इस option को use करना है यानि अगर आपको कोई नई फाइल लानी है तो उसके लिए फाइल में जाकरके new पर क्लिक करने की बजाए आप सीधे Quick Access Toolbar में new पर क्लिक कर दें यह देखिए यह नई फाइल आ गई है अगर हमको इसे हटाना हो तो वापस new पर क्लिक करके यह टिक हटा देंगे तो यह यहाँ से हट गया आईए अब हम Quick Access Toolbar के कुछ अन्य ओप्शन्स देखते हैं इसके लिए हम इसे दोबारा ओपन करेंगे इसमें More Commands ओप्शन पर क्लिक करें क्लिक करते ही एक नई विंडो ओपन होगी चूंकि हमने Quick Access Toolbar के लिए यह विंडो ओपन की है तो यहाँ पर Quick Access Toolbar selected है आपको इस लिस्ट में कई सारे Commands दिखाई दे रहे हैं इन में से आप कोई भी Commands सेलेक्ट करके एड़ कर सकते हैं उधारन के लिए हम इन Commands में से Copy Command एड़ करना चाहते हैं तो हम उस पर क्लिक करेंगे और फिर Add बटन पर क्लिक करेंगे उस पर क्लिक करते ही यह देखिए Copy Command इस लिस्ट में Add हो गया है जिस तरह हमने एक Command एड़ किया है उसी तरह आप इस लिस्ट में से और भी Commands एड़ कर सकते हैं जिस तरह से हमने यह Commands एड़ किये हैं उसार से इनने रिमूव भी किया जा सकता है उदारन के लिए हम new file command को remove करना चाहते हैं तो उस पर क्लिक करके remove बटन पर क्लिक कर दें ये देखे new file command यहां से remove हो गया है इसके अलावा यहां दिये गए upward और downward arrows की सहायता से अब ये set कर सकते हैं कि कौन सा command आपको पहले चाहिए और कौन सा बाद में उदारन के लिए हमें copy command save से पहले चाहिए तो हम copy command को select करेंगे और इस upward arrow पर तब तक क्लिक करेंगे जब तक यह command सबसे उपर ना आ जाए इसी तरह से downward arrow की सहायता से आप किसी भी command को नीचे की तरफ shift कर सकते हैं उदारन के लिए हम save command को redo के बाद चाहते हैं यह देखिए यह redo के नीचे आ गया है अब इससे save करने के लिए OK पर क्लिक कर दें अब यह देखिए जो भी setting हमने की थी वो यहाँ उपर आपको नजर आ रही है यह copy command सबसे पहले आ गई है और save command redo के बाद में आ गई है और जो भी नए commands हमने add किये हैं वो भी यहाँ पर नजर आ रहे हैं quick access toolbar में commands add करने का एक और तरीका है हम insert tab के ribbon में दिख रही text box command को quick access toolbar में add करना है तो हम text box command पर right click करेंगे ऐसा करते ही देखिए एक menu open हुआ है इसमें सबसे पहले option है add to quick access toolbar हम इस पर क्लिक करते हैं यह देखिए text box command quick access toolbar में add हो गया है अब इस drop down menu में सबसे आखिरी option है show below the ribbon इस option को क्लिक करने पर quick access toolbar ribbon के नीचे आ जाएगा यह देखिए quick access toolbar ribbon के नीचे shift हो गया है इसे वापस उपर shift करने के लिए quick access toolbar पर right click करें और show quick access toolbar above the ribbon पर क्लिक कर दें आप quick access toolbar में दी गई commands को shortcut keys से भी इस्तिमाल कर सकते हैं उसके लिए पहले आपको अपने keyboard की alter key प्रेस करना होगी उसे प्रेस करते ही आपको quick access toolbar में number और tabs पर alphabets दिखने लगेंगी इन numbers और alphabets को प्रेस करने पर ये option apply हो जाएंगी मान लिजे हम print preview का option यूज़ करना चाहते हैं तो उसके लिए यहाँ पर जो number दिया है वो है 7 तो हम keyboard पर 7 number वाली की प्रेस कर देंगे यह देखे print preview आ गया है इसी तरह जब भी आपको यहाँ दी गई commands shortcut की द्वारा यूज़ करना हो तो alter की प्रेस करें सारे numbers और ये alphabet वापस यहाँ आ जाएंगे फिर आप इसमें से जिसका भी उप्योग करना चाहें कर सकतें Quick Access toolbar में जितने भी commands add होते जाएंगे number इस तरह से बढ़ते जाएंगे जैसे 9 के बाद 090807 इत्यादी MS Word 2016 के इस अध्याए में आपने जाना Quick Access toolbar के बारे में 그거 बादिम जचेक तरह सप्ता बारे में जाएंगे